हलो फ्रेंड्स आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे दोस्तों महाकाज विज्ञान का एक ऐसा अंग है जिसका खोज कभी ना खतम होगा नहीं होने वाला है जितने दिन बिदेंगे उतने ही नए खोज मिलते रहेंगे लेकिन हम और आप स्पेस के बारे में कितना जानते हैं बहुत कम मगर हम आपको महाकाज और ब्रह्मान से जुड़े कुछ ऐसे बाते बताएंगे जो शायद आपको मालूम ना हो तो देखते रहें गेन न्यूस का ये एपिसोड और अगर आप इस चैनल पे नए आये हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दीजिएगा प्रेंड्स प्रित्वी में हम जितना भी आवाद सुनते हैं उसका सबसे बड़ा कारण है बायूमंडल बायूमंडल साउंड तरंगों के परिवहन में काम करता है एक जगा से दूसरे जगा आवाज बायूमंडल के सहारे ही चलता है मगर इसका ठीक उल्टा है महाकाश में स्पेस में कोई बायूमंडल नहीं होता इस करण वहाँ एकदम शान्थ परिवेश है और कोई ग्रेविटी ना होने के कारण कोई भी बस्तू या फिर इंसान तैरते रहते हैं किसी भी स्पेस सीप के साथ अगर एस्टोनट्स बंदे ना हो तो महाकाश में खो जाएंगे और उनको ढूणना ना मुमकिन हो जाएगा हाँ और एक बात आप लोगों को लग रहा होगा कि अंतरिक शियात्री प्रिथ्वी से तब कैसे संपर्ख करते होंगे तो चलिए इसका जवाब भी दे देते हैं रेडियो तरंगों से रेडियो वेप के सहारे अंतरिक शियात्री धर्ती में बने स्पेस टेशन के साथ संपर्ख साथते हैं हम सब को पता है कि बूद यानि मरकरी ग्रह सूरज के नस्दीक है तब जरूर इसका तापमात्रा अन्य ग्रहों के मुकाबले सबसे ज़ादा होगा लेकिन ऐसा नहीं है मरकरी में बायू मंडल प्रॉपर ना होने के कारण सूरज से निकला तापमात्रा वहां नहीं रूखता बलकि वापस फैल जाता है सूरे मंडल में सबसे ज़्यदा टेंपरेचर होता है वेनस में शूकर ग्रह में कारवन डायकसाइड होने के कारण सूरज से निकला गर्मी बायू मंडल के अंदर ही रह जाता है बाहर नहीं निकल पाता इसके कारण वहां तापमान 462 डिग्री सेलसियस रहता है जो कि सूरे मंडल का सबसे गर्म ग्रह है दोस्तो धूमकेतियों को देखना किसे नहीं पसंद है हमारे स्कूल में हैलेस कॉमेट के बारे में सुना था उसके उपर हमारे उच्चुकता तभी से बड़ी लेकिन अपने आखों से देखने का सौभाग के शायल हम कम लोगों को मिला होगा क्यूंकि ये सामान ने धूमकेतु नहीं है हर 76 वर्ष बाद बाद ये पृत्वी से दिखाई देता है पिछली बार इसको 1986 में देखा गया था और अगली बार 2061 और 2062 के बीच किसी एक समय देखा जा सकता है सूरज हमारे सौरम अंडल के केंदर में है और इसी को चक्कर लगा रहा है पृत्वी और सब ग्रह पैगानिकों का मानना है कि सौरम अंडल के जादा तर ग्रह एस्टरोइट्स और कई चीजे हैं जो सूरज से तूटने के कारण बने है यानि ये सब सूर्य के अंग्ष है लेकिन के आपको मालूम है सौरम अंडल के अंतरगत जितने ग्रह, उपग्रह, एस्टरोइट्स, धूल, गैस इन सब का लगबग मिला के जितना द्रप्यमान निकलता है उसका 99 प्रतिशत सिर्फ सूरज का ही है इसी के कारण सूरज का ग्रेविटेशनल फोर्स ग्रहों के ऊपर इतना जादा काम करता है ब्रह्मान कितना विशाल है, इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है और इस ब्रह्मान में कितने अकाश गंगाये हैं, ये भी खोज के विशय है लेकिन कुछ के बारे में जानकारी लगाया जा चुका है जैसे की एंडरुमेडा, मिल्कीवे, वर्लपूल और कई गेलक्सिस इनमें से मिल्कीवे गेलक्सी में है हमारे मद्धम वर्गे तारा सन खोज करताओं के मताबिक अब तक 125 बिलियन गेलक्सी को देखा जा सकता है या फिर इनके बारे में पता लगाया जा सकता है और हमारे मिल्कीवे अकाश गंगा में 100 से 400 बिलियन तारे है प्रित्वी से सबसे नजदीक में स्थित स्पाइरल गेलक्सी है एंडरोमेडा गेलक्सी एंडरोमेडा जैसे कुछ और गेलक्सियों के बारे में आपको हमारे इस चैनल में मिल जाएगा अब आते हैं पृत्वी से सबसे दूर में स्थित गेलक्सी जी एन हाइफेन जेट वनवन पे ये सबतर्सी तारा मंडल के अंतरगत हाई रेट शिफ्ट अकाज गंगा है जो 32 बिलियन लाइट एर्स दूरी में स्थित है कर्मान लाइन एक ऐसा अंतराष्ट्य मान है जिससे पृत्वी का बायूमंडल और अंतरिक्स में सीमा और उनके बीच का फासला नापा जाता है Federation Aeronautic International के मताबिक सी लेवेल से 100 किलोमेटर उपर वाले रेखा से कर्मान लाइन शुरू होता है लेकिन NASA और US Air Force इसे नहीं मानते उनका ये नाप समुंदर के जलस्तर से 80 किलोमेटर उपर में से शुरू होता है अंतरिक्स में बायूमंडल नहीं है लेकिन अंतरिक्स का तापमान है Background Radiation जो की एक Electromagnetic Radiation है उसके अनुसार Space में तापमान माइनस 270.45 डिग्री सेलसियस है दोस्तों वेनस को अपने एकसिस में एक चक्कर घुमने के लिए 243 प्रित्वी दिवस के बराबर समय लगता है लेकिन सूरज के चारों और घुमने में 224.7 प्रित्वी दिवस लगता है सच में दोस्तों कितना Slow है ये वेनस जानते हैं दोस्तों, अंतरिक्ष में एक ही प्रकार का दो धातू किसी भी कारण अगर मिल जाता है, तो वो स्थाई रूप से मिल के एक ही हो जाता है खगोल वीदो के अनुसार अंतरिक्ष में बहुत सारे तैरता हुआ पानी का कंड होता है, इनको मिला कर विशाल जलवाश्प का जमावट बना है तो इन सब को मिला कर जितना मास होता है, वो प्रिथवी में स्थित, समुंदर, नदी एवं महसागर में मौजूद पूरा पानी के कंड का जो मास है, उससे 140 ट्रिलियन गुना जादा है माउंट एवरेस्ट प्रिथवी का सबसे उचा परवच्चुडा है लेकिन इसका धाई गुना उचा एक धाल ज्वाला मुखी है मंगल ग्रहमी ओलिम्पस मौन्स नाम का ये ज्वाला मुखी अंतरिक्ष का सबसे बड़ा और सौर मंदल का सबसे उचा परवत है जिसका उचाई डेटम से 21,287.4 मीटर उचा है जियोडेटिक डेटम धर्ती में किसी स्थान को पता लगाने का संदर्थ विंदू है हीरा किसे नहीं पसंद है हम और आप सबको हीरा पसंद है परन्तु सोचिये हीरो का अगर भंडार आपको मिल जाए तो आप क्या करोगे इतना सोचिये मत दोस्तो वो खजाना प्रित्वी से दूर और एक बही ग्रह में है 55 Cancry E नाम से एक्सपो प्लैनेट 30 अगस्त 2004 को खोजा गया था अधिकांग्ष भाग कारवन से बना इस बही ग्रह में मौजूद एक तिहाई पदार्थ का द्रभ्यमान तापमान और दवाव के कारण हीरा में परिवर्तित हो चुका है 55 Cancry E नाम का बही ग्रह 55 Cancry A नाम से बना एक तारा का चक्कर लगाता है और सबसे पहला खोजे जाने वाला ये महा प्रित्वी का व्यास हमारे प्रित्वी से दो गुना जादा है अंत में एक और मज़दार तथे आपके साथ शेयर करता हूँ नासा के द्वारा स्विक्रित सूट का कीमत इतना US डॉलर है सूट का कीमत इतना क्यों हुआ जानते हैं बैक पैक और कंट्रोल मडूल के कारण जो की इन पूरा कीमत का 70% है तो दोस्तो ये था आज का फैक्ट्स फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में लेकिन जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बने धन्यवाद